नमस्कार दोस्तों स्वागर्थ करता हूँ आप सभी को टेकिराच यूटूब चैनल पर आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि कैसे आप अपने ओपो आर नाइन एस या फिर किसी भी ओपो मुबाइल में स्टोरेज प्रॉब्लिम को आप कैसे सॉल्फ कर सकते हो यहाँ पर देखे दोस्तों क्या होता है कि हम अपनी मूबाइल में जो है हमारे पास 6GB या फिर 12GB या फिर 34GB का जो है हमारे पास स्टोरेज रहता है लेकिन यहाँ पर इस यहां पर यहाँ हम कम अप्लिकेशन चलाने के बावजूद भी हमारा इस पस यहाँ पर shapतो तो कैसे चली बिना देर के वे शुरू करते हैं, शुरू करने से पहले आपको बता दू कि दोस्तों यह आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो अभी के अभी सब्सक्राइब कर दीजे, साथी साथ बेल आइकों को भी दबा देना और इस वीडियो को एक लाइक अभी कि ओविय मोबाइल में, जो है, हमें पता भी नहीं चलता है, और हमारे मोबाइल के इन्भीट समफ़वेर से ही क्या होता है, कि कभी-कभी बहुत सारे डुबलिकेट फाइल क्रियेट हो जाता है, हमने फोटो कोई खीचा फोटो गाट बन जाता है, कभी कोई के ज़री ऐसे भी कैसे fix करना है बताऊंगा आगे और भी दो तरीका बताऊंगा कैसे आप storage problem को fix कर सकते हैं वीडियो के साथ बने रहीएगा तो दोस्तों यहां पर आपको क्या करना है simply आपको यहां पर चलिए मैं back आता हूं यहां पर उसके बाद में दोस्तों यहां पर आपको क्या करना है full duplicate scan पर क्लिक करके यहां पर आपको scan now पर क्लिक करना है उसके बाद में दोस्तों यहां पर आपका system के अंदर जितना भी images, videos, photos, music है वो सारा यहां पर scan होना शुरू हो जाएगा आप देख सकते हूं यहां पर scan हो चुका है अभी दोस्तों यहां पर देखिएगा कितना सारा duplicate file पढ़ा हुआ है मेरे यहां पर आप देख सकते हूं ठीक है अभी देखिए यहां पर 180 file पढ़ा हुआ duplicate आप सोच के देखिए एक file यदि 10 MB का रहेगा तो आप सोच के देखिए यहां पर 180 file कितना होगा 1.8 GB का आपके अंदर में फाल्तु का space जो है वो खाके रखाया अभी आपको क्या करना है यहां पर delete now पर आपको क्लिक करना है ठीक है यहां पर delete now पर क्लिक करना है are you sure confirm कर द आ है और इसके ऐगा आपको यहOS करें आप उसके और उसके बाद में दूस्तों यहां पे आपको application manager पर आपको जाना है हर मूबायल में अलग अलग होता आपके तो इसी के वलज़े से हमारा जो है space बहुत ही कम हो जाता है अभी suppose कि मैंने facebook को open किया यहाँ पे अभी यहाँ पे storage usage में चला गया तो आप देख सकते कि 417 total यहाँ पे MB यह मतलब लेके रखा है अभी इससे हटाने के लिए आपको क्या करना है clear data पे click करना है और उसके बाद में यहाँ पे दोस्तो आपको clear कर देना है तो दोस्तो यह एक तरीका है एक एक one by one करके आप यह data clear कर सकते हैं हर application का ठीक है अभी third option क्या आएगी दोस्तो यह दी यह सारे करने के बाद भी आपका storage जो ही वो कम नहीं हो रहा है तब आपको अपना mobile last option यह यह कि आप अपना mobile को reset कर सकते reset करने के बाद में क्या होगा कि जितना भी application का data usage वगरा है वो सारा खतम हो जाएगा तो खतम होने के वज़े से आप re-application install करेंगे तब आपका storage काफी आपके पास बच जाएगा तो यह तीन उपाए था दोस्तों मैंने आपको बता दिया तो उम्मिद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आयोगा